हेलो, CLASS TWO, विषय हिंदी व्याकरण। बच्चों, आज मैं आपको पर्यायवाची शब्दों के आधार पर कुछ अभ्यास बताऊंगी। जैसा कि आप इस पेज में देख रहे हैं, जो शब्द चित्र का नाम नहीं है उनके आगे निशान लगाना है गलत का। जैसे यहाँ सूरज का चित्र बना है तो सूरज को हम सूर्य भी बोलते हैं, सूरज भी बोलते हैं और चांद लिखा हुआ है तो सूर्य का पर्यायवाची शब्द सूरज होगा, सूर्य होगा, लेकिन चांद नहीं होगा। तो चांद के बगल में जो डब्बा बना हुआ है उसमें हम गलत का निशान लगाएंगे, क्रॉस का निशान लगाएंगे। उसी तरह यहाँ चित्र बना हुआ है घर का, गृह। गृह को हम लोग घर भी बोलेंगे लेकिन नदी नहीं बोलेंगे, तो नदी के आगे हम क्रॉस का निशान लगाएंगे। उसी तरह है बंदर, तो बंदर को हम शेर नहीं बोल सकते हैं। बंदर का पर्यायवाची शब्द शेर नहीं है, बंदर का पर्यायवाची है वानर, तो हम शेर के आगे क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे। अब यहाँ है चित्र किताब का, तो किताब को हम पुस्तक भी कहेंगे लेकिन पेंसिल नहीं कहेंगे। किताब का पर्यायवाची पुस्तक होगा लेकिन पेंसिल नहीं होगा। तो इस अभ्यास के आधार पर हमने जाना कि सूरज का चित्र है तो सूर्य का पर्यायवाची है सूरज, लेकिन चांद नहीं होगा, चांद गलत है। गृह, गृह का पर्यायवाची शब्द है घर, लेकिन नदी नहीं होगा, नदी गलत है। बंदर, बंदर का पर्यायवाची शब्द है वानर, लेकिन शेर नहीं होगा, शेर गलत होगा। और किताब, किताब का पर्यायवाची शब्द होगा पुस्तक, लेकिन पेंसिल नहीं होगा। अब है दिए गए शब्दों के समान अर्थ वाले शब्द लिखना है। यहाँ डब्बा में बना हुआ है, लिखा हुआ है आ, वायु, बालक, जमीन, जल, बाग और मयूर, और नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, तो आपको उन शब्दों के सामने उनके पर्यायवाची शब्दों को लिखना है। जैसे उपवन का होगा बाग, पानी का क्या होगा जल, हवा का वायु, मोर का मयूर, भूमि का जमीन, लड़का का बालक। तो बच्चों, इस अभ्यास पेज को आप साफ सुंदर कॉपी में लिखेंगे और अच्छे से याद भी कर लेंगे। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।